हम मौजूद हैं digitalbharat समिट में और हमारे साथ हैं Arvind Kumar ji, director general STPI। Sir, आपका स्वागत है बहुत बहुत।
धन्यवाद।
जी सर, मेरा सबसे पहला सवाल तो ये रहेगा कि जो हमारे देश का यूथ है वो हमारे देश की ग्रोथ में technology के थ्रू कैसे हेल्प कर पा रहा है?
देखिए, यूथ के पास सबसे ज़्यादा एनर्जी होती है और सबसे जल्दी technology के साथ कन्वर्जेंट वही होता है। अगर आप technology के साथ आज की तारीख में कन्वर्ट कन्वर्जेंट हैं तो एक तो आपके पास हर तरह की इंफॉर्मेशन होती है, और जब आपके पास हर तरह की इंफॉर्मेशन है और आपके पास एनर्जी है तो आप ज़रूर कुछ ना कुछ नया सोच सकते हैं। और आज देश में ऐसा ही हो रहा है, इसलिए आज आप देखिए कि करीब निन्यानवे हज़ार स्टार्टअप DPIIT में रजिस्टर्ड हो गई हैं। ये उसी का परिणाम है कि यूथ technology समझ रहा है, यूथ के पास इंफॉर्मेशन है और यूथ के पास एनर्जी है और यूथ के पास रिस्क टेकिंग कैपेबिलिटी है, जो कि स्टार्टअप के लिए बहुत ज़रूरी है। क्योंकि ये तीनों का इतना अच्छा डेडली कॉम्बिनेशन हमारे यूथ के पास है कि वो technology के क्षेत्र में बहुत अच्छा कर रहे हैं। वो टेक्नोलॉजिकल नेचुरली technology इनेबल्ड है, तो इसलिए यूथ देश में बहुत अच्छा कर रहा है। और मुझे लग रहा है कि ये जो नई टेक्नोलॉजीज़ हैं वो यूथ के लिए एक अमृत का काम कर रही हैं इस अमृत काल में। और ये यूथ ही हैं जो वन ट्रिलियन digital इकोनॉमी की तरफ हमको ले जाएंगे, ये मेरा, ऐसा मेरा विश्वास है।
जी सर, बिल्कुल लेकर जाएंगे। modi जी का सपना भी है कि हम उसकी तरफ बहुत तेज़ी से आगे बढ़ें। हाल ही में उन्होंने कहा भी है ब्रिक्स के समिट में ऐसा। और इसके साथ ही एक ये चीज़ की इन्फॉर्मेशन तो हमारे पास बहुत सारी है, एक्चुअली बहुत सारी, जब से digital हुआ है india तब से बहुत सारी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है। ऐसे में डेटा प्रोटेक्शन पर सरकार भी काम कर रही है, सरकार भी उसकी तैयारी कर रही है बिल लाने के लिए। तो डेटा प्रोटेक्शन कितना ज़रूरी है इसके लिए?
नहीं, अब तो बिल आ चुका है, तो digital प्रोटेक्शन बहुत ज़रूरी है। digital प्राइवेसी और डेटा सिक्योरिटी बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि जैसे ही हमारा technology का एक्सपेंशन हो रहा है, हर हाथ में technology है, ऐसे लोगों के हाथ में भी technology है जो एजड लोग भी हैं, ऐसे हाथ लोगों के हाथ में भी technology है कि वो बड़े इमोशनल हैं। तो इसलिए technology यूजर्स को प्रोटेक्ट करना आ, बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारे सीनियर सिटीजन्स भी technology का यूज़ कर रहे हैं। ऐसे लोग भी हैं जो बहुत पढ़े लिखे नहीं हैं, जो भावनाओं में बह जाते हैं, वो लोग भी technology का यूज़ कर रहे हैं। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हम उनके डेटा को सिक्योर रखें।
उनको समय पे ये बताएं कि आपको क्या नहीं करना है, कब आपको ओटीपी देना है, कब ओटीपी नहीं देना है। और उसी तरह से जो प्राइवेसी के डेटा का प्राइवेसी का सवाल है, वो भी जो हमारा अभी बिल आया है उसमें सरकार ने बहुत अच्छे ढंग से उसको टेक केयर किया है कि अगर कोई डेटा फिड्यूशरी है और वो उसका वायलेशन करती है तो हम किस तरह से पेनाल्टी लगाएंगे। बड़ा ही ट्रांसपेरेंट प्रोसेस अपनाया जाएगा और सरकार, मुझे लगता है इतना transparent data privacy data security के मामले में होना चाहिए, हमें लगता है उससे ज़्यादा ही है।
जी सर, सरकार तो बिल्कुल ट्रांसपेरेंट है, लेकिन इस चीज़ को लोगों तक पहुंचाने के लिए क्या-क्या स्टेप ज़रूरी हैं अभी भी?
आ, सरकार बहुत स्टेप्स ले रही है। हम जो भी इस तरह की technology की कॉन्फ्रेंसेज हो रही हैं, वर्कशॉप हो रही हैं, उसमें हर जगह Ministry of Electronics and Information Technology जाकर के लोगों को समझा रही है। बहुत ढेर सारे हम लोग डेटा सिक्योरिटी, डेटा प्राइवेसी को लेके कैंपेन चलाते हैं। कभी कभी हम टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर्स से आग्रह करते हैं कि वो एक मैसेज सबको भेजें। तो इस तरह से सरकार अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए बहुत कुछ कर रही है और लोग अवेयर हो भी रहे हैं, बट चूंकि वन पॉइंट फोर बिलियन का देश है तो समय लगेगा, बट मुझे लगता है कि बहुत आसानी से अचीव किया जा सकता है।
सर एक आखिरी सवाल ये कि 2012 से पहले आप ये मान लीजिए कि तब तक हम ऐसा सोच भी नहीं पा रहे थे कि कभी भी हम अपना, जैसे कि हम अपने फ़ोन के थ्रू ही अपने बैंक ट्रांसफ़र्स, अपनी ऑनलाइन digital करेंसी ट्रांसफ़र, जो कि अब विदेशों तक पहुंच चुका है, राइट? तो अब आने वाले समय में आप उसमें और कितनी ग्रोथ देख रहे हैं? अब यूपीआई भी विदेशों तक पहुंच चुका है, और कितना ग्रो करने की उम्मीद है?
अब बहुत ज़्यादा फिनटेक में तो बहुत ज़्यादा है। देखिए हर चीज़ देखो जो इस वक्त है ये technology बहुत इस समय तेज़ी से चेंज हो रही है। technology सनही सनही तो चेंज होती रहती है, लेकिन कभी कभी एक लीप फ्रॉग आता है जिसमें बहुत तेज़ी से technology चेंज होती है। तो आज वही समय आ गया है। आज से दस साल पहले कंप्यूटर का मतलब होता था कि आप कंप्यूटर यूज़ कर रहे हैं तो आप technology यूज़ कर रहे हैं। आज की डेट में कंप्यूटर डम टर्मिनल है विदाउट इंटरनेट। हो सकता है कि आज से पाँच साल बाद ऐसा हो कि computer with internet dumb terminal है अगर उसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ना हो। तो इसी तरह से जो भी आप जिन प्रोडक्ट की बात कर रहे हैं कि यूपीआई से आज ट्रांजैक्शन हो सकता है, अब इससे आगे क्या, उसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस लगेगी। हो सकता है कि अभी आप आ, को मोबाइल में जाके दो बार क्लिक करना होता तब पैसे ट्रांसफ़र होते हों। हो सकता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कुछ ऐसा करे कि आप सोचें कि मेरे फादर के पास पैसा चला जाए और पैसा चला जाए। तो technology का सोचने का तो कोई एंड नहीं है। सो टुमारो you may be कि हमारे पेरेंट्स को जब पैसे की जरूरत हो तब पहुंच जाए, आप ऐसा भी कन्फिगर कर सकते हैं। तो आपके अकाउंट से पैसा ट्रांसफ़र हो जाएगा, आपके पास एक कंसेंट है। तो technology तो आदमी की कन्वीनियंस के लिए होती है। तो आज हम जब पढ़ते थे तो पापा जो हमारे पैसा ट्रांसफ़र करते थे उसको मनी ट्रांसफ़र बोलते थे पंजाब नेशनल बैंक में। तो जब एक तारीख को उनको तनख्वाहें मिलती थी ट्रांसफ़र करते थे तो मेरे पास सत्ताईस से अट्ठाईस तारीख को पहुंचता था। बीच में हमको दो तीन बार लोगों से पचास पचास रुपये उधार भी लेने पड़ते थे कि मेरा सत्ताईस अट्ठाईस तक आ जाएगा। अब वक्त बदला है, हमारे बच्चों को वो ऑनलाइन इमीडिएटली तीस सेकंड में ना पहुंचे तो वो कहते हैं कि बहुत देर हो गई पापा पैसा नहीं पहुंचा। तो वक्त बदल गया है। I think technology changes the time and again कुछ ना कुछ और नया आएगा।
Thank you so much sir, आपकी इतनी सारी इंसाइट शेयर करने के लिए थैंक यू सो मच.